तो दोस्तों कैसा चल रहा है? आशा करता हूँ सब बढ़िया ही चल रहा होगा। तो यार आज के वीडियो में यार हम बात करने वाले हैं कि भाई कोडिंग सीखना है, मान लो कोडिंग सीखना है तो भाई मैं एक offline Institute ज्वाइन करके वहाँ जाके कोडिंग सीखूँ या मैं ऑनलाइन जो है वो यूट्यूब की मदद से या जो पेड कोर्सेज वगैरह होते हैं ना यूडमी वगैरह में ना, वहाँ से जो है वहाँ से मैं कोडिंग वगैरह जो है वो सीख सकता हूँ। थोड़ा इसी कॉन्सेप्ट के बारे में जो है बात करेंगे। तो देखो यार, अगर आपको भाई बिल्कुल भी आपने किसी से सुन रखी है या किसी ने आपको बोला हुआ है कि भाई जा करके कोडिंग सीख लो, बढ़िया फ्यूचर है ना, वेबसाइट डेवलपमेंट सीख लो, पाइथन सीख लो, मशीन लर्निंग सीख लो जा करके ना, ऐसा कुछ बोला हुआ और आपको कोडिंग के फंडामेंटल नहीं क्लियर है, आपने कभी भी जो है वो कोडिंग सीखी नहीं है, तो मैं आपसे यही बोलूँगा कि कुछ टाइम जो है ना वो जाकर के Local Institute में जो भी आपके नियरेस्ट घर के पास पड़ रहा हो ना, वहाँ पर जाकर के जो है वो आप कोडिंग सीखो। क्योंकि जब कोई बंदा बिल्कुल कोडिंग फील्ड में नया नया घुस रहा होता है ना, तो भाई बहुत सारी कोडिंग की चीज़ें जो है वो बाउंस हो जाती है। तो आपको एटलीस्ट एक एनवायरनमेंट चाहिए होता है शुरू शुरू में। अगर आपके फंडामेंटल क्लियर है तो उसकी बात हम बाद में करते हैं, ठीक है ना। बट अगर आपको भाई बिल्कुल कोडिंग का सी भी नहीं पता है, बट आपने किसी ने सुन रखा हुआ है किसी से ना, और किसी ने आपको रिकमेंड कर रखा है कि भाई वेब डेवलपमेंट सीख लो, पाइथन सीख लो जा करके ना, तो उस केस में तो भाई मैं आपसे यही बोलूँगा कि बिल्कुल आपको कुछ भी नहीं पता है ना, तो आप जाकर के नियरेस्ट में कोई Local Institute जो है वहाँ ज्वाइन करो जाकर के, क्योंकि वहाँ पर आपको एटलीस्ट एक माहौल मिलेगा। क्योंकि अगर आप ज़बरदस्ती, मुझे ऐसा लगता है ज़बरदस्ती जाकर आपको कोडिंग का कुछ भी नहीं पता हो, आप जाकर के कोडिंग के वीडियो यूट्यूब पे देखोगे तो आपको हो सकता है दस पंद्रह मिनट में आपको बोरियत होने लगे। या तो भाई आप बहुत ज़्यादा जो है वो पैशनेट हो सीखने के लिए कि नहीं भाई कुछ भी हो जाए मेरे को तो सीखना ही सीखना है, ठीक है ना। उस केस में अगर आप बहुत ज़्यादा पैशनेट हो, जैसे कि यार वो उदाहरण नहीं भाई एकलव्य का ना, उसने अपने गुरु की मूर्ति लगाई, ठीक है, द्रोणाचार्य की ना बनाई, और भाई किसी भी गुरु के कुछ नहीं था, बस एक उसने इमेजिन कर लिया कि हाँ मैं बस इनसे शिक्षा ले रहा हूँ, और उसने खुद से ही सारी चीज़ें सीख ली। तो खुद से चीज़ें सीखना कोई भी इम्पॉसिबल चीज़ नहीं होती है, बशर्ते आपके अंदर एकलव्य जैसी जो है वो लगन होनी चाहिए कि नहीं भाई मैं तो यार सीख के ही मानूंगा चाहे जो कुछ है। तो उस केस में भाई ऑनलाइन बहुत अच्छे अच्छे लोगों ने यार बहुत गजब गजब का जो है वो ट्यूटोरियल बना रखे हैं, काफ़ी प्रोफेशनल लोगों ने प्रोफेशनल तरीके से जो है बहुत मस्त तरीके से कोडिंग के ट्यूटोरियल बना रखे हैं। पूरे एक ही बड़ा सा वीडियो है चार चार पाँच पाँच घंटे का, आप बढ़िया से देखो स्टेप बाय स्टेप ना, बीस मिनट डेली देखो, तीस मिनट आगे देखो, और उसको उसको जितना देखो उससे डबल जो है वो प्रैक्टिस करो, तो आप खुद से भी चीज़ें सीख सकते हो। बट वहीं पर आप जो है वो सेल्फ स्टडी आपसे जो है वो नहीं हो पाती है। मान लो सेल्फ एक सेल्फ स्टडी भी एक चीज़ होती है ना जिसमें आपको यार इन्वायरमेंट की ज़रूरत नहीं होती, आप खुद ही से जो है चीज़ें सीख सकते हो, ठीक है। तो उस केस में तो भाई आप बिल्कुल सीख लोगे जाकर। बट अगर आपको सेल्फ स्टडी की आदत नहीं है, आपको कोई इन्वायरमेंट चाहिए होता भाई पढ़ाई करने के लिए, ग्रुप चाहिए होता है दोस्तों को ना, तो उस केस में ना आप ना ऑनलाइन के चक्कर में मत पड़ो, फिर आप एक Local Institute में जाओ, वहाँ पे आपको थोड़ा सा माहौल मिलेगा, ठीक है ना, इन्वायरमेंट मिलेगा। आपको मान लो बोरियत भी लग रही होगी तो ऐसा तो नहीं कि बीच क्लास से छोड़ के भाग जाओगे। यूट्यूब में तो होता है भाई वीडियो देखते देखते भाई बंदा नहीं मूड बनता तो वीडियो छोड़ के भाग जाता है ना। बट जब आप कहीं पर जाओगे, किसी इंस्टीट्यूट में जाओगे, तो बीच में जो है वो बैच को नहीं छोड़ सकते हो ना।
तो उस केस में आपको फिर जो है वो Local Institute पे की तरफ जो है वो जाना है। बट वहीं पर अगर हम बात करें कि भाई आपको जो है यार कोडिंग के फंडामेंटल क्लियर है, आपने कभी जो है वो सी प्लस प्लस या कोई भी लैंग्वेज जो है वो सीख रखी होगी, ठीक है ना। जैसे मेरे केस में था यार, मेरे केस में यार मैंने जो है ना नाइन्थ में ही अपने ना, जब पहली पहली बार कंप्यूटर आया था, वैसे क्या होता है आपका आर्ट होती है, संस्कृत लेनी पड़ती थी, और साथ ही साथ उस समय कंप्यूटर भी आ गया था ना जब मैं नाइन्थ में था ना, तो मैंने कंप्यूटर को ही चूज़ करा, ठीक है ना। और उस समय जो हमें सबसे पहली लैंग्वेज सिखाई गई थी वो सिखाई गई थी क्यू बेसिक। अब स्कूलों में तो यार जानते हो बिल्कुल हल्का फुल्का सिखा दिया था, जो पूरी ऊपर से बाउंस हो गई थी। बट क्योंकि मैंने थोड़ा सा मैं घुस चुका था, मुझे पता था कि हाँ भाई कोडिंग क्या होती है, प्रोग्राम क्या होते हैं, भले ही मेरे को डीप नहीं समझ में आया, बट मैं थोड़ा सा फैमिलियर हो चुका था, ठीक है। फिर आगे जा करके जब मुझे मौका मिला तो भी, क्योंकि हमारे टाइम पे तो यार उतना ज़्यादा यूट्यूब यूट्यूब का सिस्टम रहता नहीं था, उस समय इंटरनेट भी नहीं था, टू जी वगैरह चलता था, जियो यो भी नहीं था ना, तो कोई ऑप्शन नहीं था। तो थोड़ा सा Local Institute में गए, वहाँ पर जा करके जो है मैंने सी वगैरह जो है वो सीखी जाकर, तो मेरे को वहाँ से फंडामेंटल क्लियर होगा। उसके बाद जो मैंने चीज़ें सीखी है ना यार, जितनी भी मान लो, फिर मेरे जब मैं कंपनी में काम करता था ना, तो वहाँ पर नोड जीएस नई नहीं आई, जब उसका वर्जन वन के नीचे चल रहा था, जीरो पॉइंट फाइव वर्जन वगैरह चल रहा था ना, तो बहुत ज़्यादा हाइप था कि यार नोड जीएस बहुत मस्त लैंग्वेज है, तो यार उसकी बिल्कुल चुल्ल मच गई सीखने की ना, तो वो सारा कुछ ऑनलाइन से सीखा है। तो वो उस केस में आप के लिए ऑनलाइन आसान हो जाता है जब आपको कोडिंग के फंडामेंटल क्लियर होते हैं, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि आपको बिल्कुल बिल्कुल फंडामेंटल क्लियर नहीं तो भाई ऑनलाइन जाके आप फंडामेंटल सीख नहीं सकते हो, बट मैंने कहा ना आपको पैशनेट होना चाहिए, फिर आपको बोरियत नहीं लगनी चाहिए, और आप इस चीज़ के ऊपर डिपेंड भी नहीं होने चाहिए कि नहीं चार दोस्त बैठेंगे तभी मेरे को जो है वो चीज़ समझ में आ जाएगी। सेल्फ स्टडी की जो है वो अप्रोच कायदे से होनी चाहिए आपके माइंड में, ठीक है ना। तो उस केस में तो है, तो आपको समझ में आया ना कि भाई अगर आपको जो है वो भाई बिल्कुल भी कोडिंग का कुछ नहीं पता ना, तो भाई कोशिश करो कि एक offline Institute कुछ समय के लिए ज्वाइन कर लो, बेसिक फंडामेंटल वहाँ से क्लियर कर लो, और जैसे ही बेसिक फंडामेंटल आपके क्लियर हो जाते हैं, छोड़ो वो कोचिंग जाके, एडवांस नॉलेज जो है वो भाई आपको यूट्यूब पे ही मिलेगी। जो प्रोफेशनल बंदे हैं, जो किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं ना, वो उनके बहुत सारे यूट्यूब पे चैनल बने हैं कोडिंग से रिलेटेड, वो जब कोडिंग सिखाते हैं ना, तो वो एक ऐसी अप्रोच से आपको कोडिंग सिखाते हैं ना कि जिस प्रैक्टिकल अप्रोच में कंपनी वगैरह में काम हो रहा होता है ना, उसी प्रैक्टिकल अप्रोच से सिखाते हैं, ना कि ट्रेडिशनल एक वहाँ पर जाओगे, मान लो कई बार कोचिंग वगैरह में हम जाते हैं या कोई Local Institute वगैरह जो है वो ज्वाइन कर लेते हैं सिखाने वाला, तो वो बहुत पुरानी बहुत पुरानी अप्रोच से ही कोडिंग सिखा रहे होते हैं। और कोडिंग एक ऐसी चीज़ है समय के साथ साथ बहुत ज़्यादा यार मॉडर्न होती चली जाती है, वर्जन्स वगैरह बहुत जल्दी जल्दी चेंज होते चले जाते हैं ना। मान लो मैंने जब पी एच पी सीखी थी तो पी एच पी का थ्री वर्जन फोर वर्जन चल रहा था, इस समय एट वर्जन चल रहा है ना, तो समझ सकते हो यार कितने तेज़ी से जो है यार वर्जन चेंज हो रहा है। आप देखो ना यार, ये जो ब्राउज़र वगैरह के भी हम जब यूज़ करते थे तो कितने लोअर वर्जन चलते थे, फोर फाइव वर्जन चल रहा है, अब देखो यार अड़तालीस बहत्तर वर्जन तक पहुंच गया जा करके ना। तो इस तरीके की जो चीज़ें हैं, तो अगर आपको बिल्कुल भी बेसिक फंडामेंटल नहीं क्लियर है तो उसमें यार लगता है कि थोड़ा एक एनवायरनमेंट मिलेगा तो हमको ज़्यादा जो है वो चीज़ें सीखने में आसानी रहेगी, तो वहाँ इंस्टीट्यूट में ज्वाइन कर सकते हो। बट आपको अगर फंडामेंटल क्लियर है और वहाँ पर फंडामेंटल जाके समझ में आ गए ना, तो भाई आप ऑनलाइन सीख सकते हो। और ऑनलाइन में भी अगर लग रहा है कि यार कोर्स वगैरह बाय करना चाहिए कोडिंग के, तो जो बढ़िया हो, हाई रेटेड कोर्स हो यूडमी वगैरह से, वो भी जो है वो आप ट्राई कर सकते हो। बट मुझे नहीं लगता है कि आपको कोर्स की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि कोडिंग के हर लैंग्वेज के बहुत डीप लेवल में बहुत डिटेल्ड वीडियोज़ वगैरह जो है वो यूट्यूब पे पड़े हुए हैं।
ठीक है भाई। अब एक चीज़ आपको ये भी समझनी होगी, कई बार क्या होता है लोग दूसरों के कहे पे कोडिंग सीखने चले तो चले जाते हैं ना, बट क्या उनको समझ में नहीं आ रहा होता। तो आपको ये भी समझना है कि भाई आप गए हो, आपने दो महीने लगाया, तीन महीने लगाया, बट आपको जो है कोडिंग बहुत बोर कर रही है ना, नहीं मज़ा आ रहा कोडिंग सीखने में, तो आपको ये भी समझना पड़ेगा कि यार वो चीज़ है आपके लिए नहीं बनी हुई। ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ हर हर के लिए बनी हो, तो वो चीज़ सीखना जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो I hope यार आपको जो है वो कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा भाई। अगर समझ में आया तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब मार देना। मिलते हैं भाई अगले धांसू टाइप के वीडियो में, तब तक के लिए भाई धन्यवाद।